व्यूअर्स, आप बिलीव नहीं करोगे कि हजारों साल पहले जब पूरा यूनिवर्स बना था तब सभी प्लैनेट्स पर बहुत ही खतरनाक क्रिएचर्स हमला कर देते हैं, जो कि टाइम बीतने के साथ साथ खुद को इवॉल्व करने की ताकत रखते थे। जैसे उनके पास हीलिंग पावर नहीं थी, पर लड़ाई करते करते वो हील होना भी सीख जाते हैं। लेकिन जहाँ पर बुराई होती है वहाँ अच्छाई आ ही जाती है। एक Eternals नाम की टीम जिनके पास बहुत ही अलग अलग टाइप की पावर्स होती हैं, वो सब उन क्रिएचर्स से फाइट करके इंसानों को बचाते हैं। पर क्या हो वो क्रिएचर्स उनकी फाइटिंग टेक्निक्स कॉपी कर लें। तो अब देखना है कि क्या वो Eternals उन क्रिएचर्स के लीडर को हरा पाते हैं या नहीं, और क्या वो अर्थ के अंदर पनप रहे एक बहुत ही बड़े मॉन्स्टर को रोक पाएंगे। लेकिन हम भी Eternals के साथ मिलकर उन क्रिएचर्स को बीट करने का ट्राई करेंगे। यहाँ पर हमें उस टाइम का अर्थ दिखाया जाता है जब प्राचीन लोग रहा करते थे। वो सब मांस और मछली खाकर अपना पेट भरते थे। एक दिन वहाँ पर वही खतरनाक क्रिएचर्स हमला कर देते हैं, जो कि दिखने में काफी ज्यादा अजीब थे। वो क्रिएचर्स एक आदमी पर हमला कर देते हैं और उसे पूरा खा जाते हैं। और अब बारी थी उसके बेटे की। लेकिन जब वो क्रिएचर्स उस लड़के पर हमला करने जाते हैं तभी उस क्रिएचर को कोई दूर से मार देता है। तभी वहाँ पर Eternals के टीम का एक मेंबर आ जाता है और वो अपनी पावर्स का यूज करके उन क्रिएचर्स को मारता रहता है। क्रिस के पास सुपर ह्यूमन स्टेमिना था और वो हवा में तेजी से उड़ सकता था, जिसका यूज करके वो उन क्रिएचर्स को मारता रहता है। लेकिन तभी वहाँ पर और भी ज्यादा क्रिएचर्स आ जाते हैं जो वहाँ के लोगों पर हमला करते रहते हैं। तभी Eternals के बाकी टीम मेंबर्स वहाँ पर आ जाते हैं और वो उन क्रिएचर्स से फाइट करते रहते हैं। उन सभी लोगों के पास अलग अलग पावर्स थी जो कि सालों के मेहनत के बाद उन लोगों ने हासिल की थी। Eternals की टीम उन सभी क्रिएचर्स को एक एक करके मारने लगती है और उन्हें खत्म करने में कामयाब भी हो जाती है, क्योंकि अभी वो क्रिएचर्स इवॉल्व होना स्टार्ट नहीं हुए थे और उन्हें इवॉल्व होने में थोड़ा टाइम लगता था, जिसका फायदा Eternals ने उठाया। लेकिन वहाँ के लोग Eternals की पावर देखकर उनसे भी काफी ज्यादा डरने लगे थे। लेकिन उनका एक टीम मेंबर जिसका नाम ड्रेक होता है, उसके पास ये एबिलिटी थी कि वो किसी के भी माइंड को कंट्रोल कर सकता था और अपने हिसाब से उन्हें कमांड दे सकता था। तो ड्रेक वहाँ के सभी लोगों का माइंड कंट्रोल करने लगता है और उन्हें ये बताता है कि Eternals उसके दुश्मन नहीं है, बल्कि वो उनकी मदद करने आए हैं। और इसके बाद वो Eternals इंसानों के साथ रहना स्टार्ट कर देते हैं और अर्थ पर ही रुक जाते हैं। Eternals की टीम ने इंसानों को सिर्फ उन क्रिएचर से ही नहीं बचाया था, बल्कि वो उन इंसानों की टेक्नोलॉजी को इम्प्रूव करने के लिए भी हेल्प करते थे। लेकिन इंसान तो इंसान ही थे ना, उन सभी लोगों ने आपस में लड़ाई करना स्टार्ट कर दिया था। लेकिन कभी-कभी ड्रेक उन सभी के माइंड को कंट्रोल करके उन्हें रोक देता था। पर उन Eternals के लीडर जिसका नाम अजैक था, वह अपनी टीममेट्स को बताती है कि जिस सेलेस्टियल गॉड ने उन्हें बनाया था उसने सिर्फ हमें इंसानों की आबादी बढ़ाने के लिए और उन क्रिएचर्स को मारने के लिए भेजा था। और इसके अलावा वो Eternals इंसानों की और किसी भी चीजों में दखल अंदाजी नहीं कर सकते थे और यही उनका उसूल था। लेकिन कुछ टाइम बीतने के बाद एजैक अपने टीममेट्स को कहती है कि वो सब अपनी तरीके से अपनी लाइफ जी सकते हैं और जहाँ चाहे वहाँ जाकर रह सकते हैं, क्योंकि वो क्रिएचर्स पूरी तरीके से खत्म हो गए थे और अब Eternals को भी अपनी जिंदगी जीने का मौका मिलना चाहिए था। तो वो सारे Eternals वहाँ से चले जाते हैं और अर्थ के अलग अलग देशों में जाकर रहने लगते हैं। अब यहाँ पर पूरे पाँच हजार साल बीत चुके थे, लेकिन किसी भी Eternals की उम्र नहीं बढ़ी थी, क्योंकि वो सब अमर थे और कभी भी मर नहीं सकते थे।
यहाँ एक इटर्नल जिसका नाम सरसी था वो दिखाई जाती है और वो एक शहर में बच्चों को पढ़ाया करती थी, जो कि अपने क्लास जाने के लिए लेट हो चुकी थी। सरसी ने अपने एक फ्रेंड को बोलकर उन बच्चों को थोड़ी देर हैंडल करने के लिए बोल दिया था और वो जल्द से जल्द उस क्लास में पहुंच जाती है, जहाँ पर उसका फ्रेंड बच्चों को अच्छे से संभाल ले रहा था। सरसी अपने फ्रेंड जिसका नाम जॉर्ज था उसे थैंक यू बोलती है और देखने से लग रहा था कि वो दोनों काफी ज्यादा क्लोज थे। इसके बाद सरसी अपनी क्लास शुरू कर देती है और बच्चों को पढ़ाना स्टार्ट कर देती है। तभी अचानक वहाँ पर भूकंप आने लगता है और सारी चीजें हिलने लगती हैं। सरसी के एक स्टूडेंट के ऊपर स्टैचू गिरने वाली थी, पर सरसी अपने पावर का यूज करके उसे मिट्टी में कन्वर्ट कर देती है, जिससे कि वो उन बच्चों को बचा लेती है। मतलब कि सरसी के पास वो एबिलिटी थी कि वो किसी भी चीज को मिट्टी में कन्वर्ट कर सकती थी। उसी रात सरसी जॉर्ज के साथ एक पब में मिलती है, जो कि काफी ज्यादा मजे कर रही थी। यहाँ पर एक और इटर्नल थी जिसका नाम स्प्राइट था और उसकी पावर ये थी कि वो किसी भी इंसान का रूप ले सकती थी। स्प्राइट दिखने में काफी ज्यादा छोटी दिखती थी और कोई भी उसे पसंद नहीं करता था, तो इसीलिए वो खूबसूरत लड़कियों में कन्वर्ट हो जाती थी और लड़कों के साथ डेट पर चली जाती थी। पार्टी खत्म होने के बाद सरसी और स्प्राइट जॉर्ज के साथ जाते रहते हैं। तभी वहाँ पर वही पुराना क्रिएचर आ जाता है और उन सभी पर हमला करने लगता है। सरसी सभी को वहाँ से भागने के लिए कहती है और अपनी पावर्स का यूज करके उस क्रिएचर को जमीन में फंसा देती है, जिससे कि उन्हें भागने का चांस मिल जाता है। लेकिन सरसी और स्प्राइट काफी ज्यादा शॉक थे, क्योंकि इन क्रिएचर्स को तो उन लोगों ने पाँच हजार साल पहले ही पूरा खत्म कर दिया था, लेकिन अब वो वापस आ गए थे। उस क्रिएचर ने अपने आप को वहाँ से छुड़ा लिया था और अब वो क्रिएचर उन सभी के पीछे वापस चला जाता है उन पर हमला करने के लिए। उस क्रिएचर से बचने के लिए स्प्राइट अपने बहुत सारे मल्टीपल फॉर्म्स क्रिएट कर लेती है, जिससे कि वो क्रिएचर कंफ्यूज हो जाए और पहचान न पाए कि उसमें से असली स्प्राइट कौन है। लेकिन उस क्रिएचर के पास काफी ज्यादा अच्छी थिंकिंग पावर थी और वो असली स्प्राइट को ढूंढने में कामयाब हो जाता है और उसके पीछे भागकर उसे मारने लगता है। तभी वहाँ पर क्रिस आ जाता है और वो लेजर बीम का यूज करके उस क्रिएचर को मारने लगता है। क्रिस नोटिस करता है कि उस क्रिएचर के पास हीलिंग पावर थी और वो अपने घाव को हील कर ले रहा था और ऐसी पावर सिर्फ उनके लीडर अजैक के पास थी। रिकवर होने के बाद वो क्रिएचर क्रिस पर हमला करने चला आता है, लेकिन क्रिस उससे काफी ज्यादा पावरफुल था, तो वो उस क्रिएचर पर लगातार अटैक करते रहता है और पानी में गिरने के बाद वो क्रिएचर वहाँ से भाग जाता है। यहाँ पर हमें एक और बात पता चलती है कि पाँच हजार साल पहले क्रिस और सरसी की शादी हो चुकी थी और वो एक दूसरे से काफी ज्यादा प्यार करते थे, लेकिन कुछ सालों बाद क्रिस सरसी को छोड़कर हमेशा के लिए चला जाता है और सरसी अकेली रह जाती है। जॉर्ज तो ये सब देखकर काफी ज्यादा शॉक हो गया था, तो सरसी जॉर्ज को सब कुछ बताती है कि वो सब Eternals हैं और उनके पास अलग अलग टाइप की पावर्स हैं। लेकिन जॉर्ज पूछता है कि इससे पहले अर्थ पर बहुत सारी मुसीबतें आई थी, तो तब वो सब कहाँ थे? इसी के जवाब में सरसी उसे बताती है कि जिस सेलेस्टियल गॉड ने उन्हें भेजा था उसने सिर्फ उन क्रिएचर्स को मारने की परमिशन दी थी और इसके अलावा वो इंसानों के किसी भी चीजों में दखल अंदाजी नहीं कर सकते थे।
सरसी जॉर्ज को गुड बाय कहती है और वहाँ से अपने दोस्तों के साथ चले जाती है। वो लोग अपने लीडर अजैक के पास पहुँच जाते हैं, क्योंकि उन्हें अपने लीडर अजैक को इस बारे में बताना था कि वो क्रिएचर वापस आ गए हैं। जब सरसी और बाकी सब वहाँ पर पहुँचते हैं तो वो देखते हैं कि उनकी लीडर अजैक ज़मीन पर पड़ी हुई है। वो काफ़ी ज़्यादा घायल थी और मरने ही वाली थी। सरसी समझ जाती है कि अजैक को ज़रूर उस क्रिएचर ने ही मारा था। अजैक के मरने के बाद उसके मुँह से एक सुनहरी बॉल निकलती है, जो कि सरसी के बॉडी में चले जाती है। और अब सरसी Eternals के लीडर थी, जो कि अब अपने सेलेस्टियल गॉड से बात कर सकती थी। तो अब सरसी और बाकी सब अपनी पूरी टीम को इकट्ठा करने का डिसाइड करते हैं, क्योंकि वो क्रिएचर्स अब दुगनी ताकत के साथ वापस आ गए थे। तो उन सभी को कैसे भी करके उन्हें रोकना पड़ेगा। यहाँ पर वो सब अपने एक टीममेट के पास आते हैं, जिसका नाम किंगो था, और उसके पास ये पावर्स थी कि वो अपने हाथ से छोटी छोटी गोलियाँ निकाल सकता था, जो कि काफ़ी ज़्यादा पावर जनरेट करती थी। किंगो अब बहुत बड़ा एक्टर बन गया था और उसने अब तक बहुत सारी मूवीज़ में काम कर लिया था। जब वो लोग किंगो को उसके साथ आने के लिए कहते हैं तो किंगो उन्हें बताता है कि उसने बहुत सारी मूवीज़ के लिए साइन किया है और वो पूरी तरीके से बिज़ी है। लेकिन जब किंगो को अपने लीडर अजैक के मरने का पता चलता है तो वो काफ़ी ज़्यादा शॉक हो जाता है और इसके बाद किंगो कन्विंस हो जाता है उन सभी के साथ आने के लिए। किंगो के साथ उसका मैनेजर भी आ जाता है। वो लोग किंगो के प्राइवेट जेट में थे और ऑस्ट्रेलिया की तरफ़ बढ़ रहे थे, जहाँ पर उनके दो और टीममेट्स रहते थे। वो सब जब ऑस्ट्रेलिया पहुँचते हैं तो उन्हें वहाँ पर एक क्रिएचर मरा हुआ मिलता है। वो समझ जाते हैं कि उनके दो दोस्त यहीं कहीं हो सकते हैं। किंगो का मैनेजर अपने साथ कैमरा लेके आया था और वो सब कुछ शूट कर रहा था, जैसे कि यहाँ पर कोई फ़िल्म चालू हो। वो सारे लोग अपने एक टीम मेंबर के पास पहुँच जाते हैं, जिसका नाम चिंग था। जब चिंग को भी ये बात पता चलती है कि उनकी लीडर मर चुकी है तो वो भी काफ़ी ज़्यादा उदास हो जाता है। इसके बाद वो लोग अपने एक दूसरे टीममेट के पास जाते हैं, जिसका नाम थीना था, और वो एक पेड़ के नीचे बैठकर कुछ ड्राइंग कर रही थी। थीना को हमेशा की तरह दौरा पड़ता था और दौरा पड़ने पर वो किसी को भी पहचान नहीं पाती थी और सामने आने वाले सभी लोगों पर हमला करने लग जाती थी। चिंग हमेशा थीना के साथ ही रहता था। थीना अपने पावर का यूज़ करके अलग अलग टाइप के हथियार बना सकती थी और वो उसी का यूज़ करके सभी पर हमला करने लग जाती है, क्योंकि उसे अभी भी दौरा पड़ रहा था। पर स्प्राइट वहाँ का माहौल चेंज कर देती है और थीना को बताती है कि वो लोग कौन है और यहाँ पर क्यों आए हैं। चिंग यहाँ पर थीना को शांत करता है और वो पूरी तरीके से शांत भी हो जाती है। इसके बाद वो सब बैठकर डिनर करने लगते हैं और वो सब लगभग पूरे पाँच हज़ार साल बाद वापस मिल रहे थे। तो वो अपनी टीम को देखकर काफ़ी ज़्यादा खुश थे, लेकिन सरसी यहाँ पर खाना छोड़कर उठ जाती है और बाहर चले जाती है। सरसी उसी जगह पर आती है जहाँ पर थीना ड्राइंग कर रही थी और वो अब अजैक की दी हुई पावर का यूज़ करके अपने सेलेस्टियल गॉड से बात करती रहती है। सरसी उन्हें बताती है कि वो क्रिएचर्स वापस आ गए हैं और उन सभी ने उनके लीडर अजैक को मारकर उसकी सारी पावर्स ले ली हैं। तभी उनका गॉड सरसी को बताता है कि अर्थ पर ये सारी अनजान चीज़ें होना इमरजेंस की निशानी है। सरसी के पूछने पर कि इमरजेंस क्या है, गॉड उन्हें बताता है कि उसने ही Eternals को बनाया था और उन्हें उन क्रिएचर्स को मारने के लिए भेजा था, पर उसे अपने जैसे बहुत सारे सेलेस्टियल गॉड बनाने थे। तो उस गॉड ने अपने छोटे छोटे बीज हर प्लेनेट के अंदर डाल दिए थे और उस बीज को पूरी तरीके से तैयार होने में हज़ारों साल लगते थे।
वो बीज इंसानों से निकलने वाली एनर्जी को एब्जॉर्ब करते थे और धीरे धीरे ग्रो होते थे। पूरी तरह ग्रो होने के बाद वो सभी प्लेनेट से बाहर निकलकर उन्हें पूरी तरीके से तबाह कर देते थे और बाकी प्लेनेट्स पर इमरजेंस कामयाब होने के लिए सरसी और उसके टीम ने ही हेल्प किया था। लेकिन सरसी को इस बारे में कुछ भी याद नहीं था, मतलब कि वो गॉड Eternals की सारी यादें मिटा देता था और हर इमरजेंस के बाद उनकी नई यादें स्टार्ट हो जाती थी। और इसी की वजह से थीना को दौरे आते थे, क्योंकि उसे अभी भी अपने पास्ट की कुछ चीजें याद थी और अभी तक उस गॉड ने थीना के माइंड से वो सारी यादें पूरी तरीके से हटाई नहीं थी। ये सारी बातें पता चलने पर सरसी वापस अर्थ पर आ जाती है और अपने टीममेट्स के पास जाकर उन्हें ये सब कुछ बता देती है। इसके बाद वो उन सभी से कहती है कि उन्हें इमरजेंस होने से रोकना पड़ेगा और पूरे इंसानी प्रजाति को बचाना पड़ेगा। वो सब अमेज़न के जंगलों में चले जाते हैं अपने आखिरी साथी को ढूँढने के लिए। उन जंगलों में ड्रेक रहा करता था। जब उसकी टीम ड्रेक को ये सारी बातें बताती है तब स्टार्टिंग में तो ड्रेक उनकी मदद करने के लिए मना कर देता है और उन्हें बताता है कि उसे नॉर्मल लाइफ जीनी है, पर तभी उनकी टीम पर वो क्रिएचर्स हमला कर देते हैं जो कि पहले से काफी ज्यादा पावरफुल हो गए थे। किंगो यहाँ पर अपनी पावर का यूज करके उन क्रिएचर्स पर फायर करते रहता है और उन्हें दूर फेंकते रहता है। यहाँ पर उन क्रिएचर्स का लीडर क्रिस पर हमला करते रहता है और उस क्रिएचर ने पिछले बार की लड़ाई से काफी कुछ सीखा था। उस क्रिएचर ने क्रिस के फाइटिंग टेक्निक्स को समझ लिया था और उसके सारे पावर्स को जान लिया था। वो क्रिस पर हमला करते रहता है और उसकी सारी पावर्स लेने लगता है। तभी वहाँ पर चिंग आ जाता है और उस क्रिएचर को मारकर दूर ढकेल देता है। चिंग अपने हाथों के पास एक पावरफुल शील्ड बना लेता है जिससे कि वो किसी भी चीजों को रोक सकता था और अपने दुश्मनों को काफी ज्यादा नुकसान पहुंचा सकता था। लेकिन जब चिंग थीना की मदद करता है और उसे बचा लेता है तभी उन क्रिएचर्स का लीडर चिंग पर पीछे से हमला करता है और अपने नुकीले टेंटिकल्स उसके बॉडी में घुसा देता है, जिससे कि वो चिंग की सारी पावर एब्जॉर्ब कर रहा था। और सारी पावर्स एब्जॉर्ब करने के बाद उस क्रिएचर के बॉडी में चेंजेस आने लगते हैं और अब वो थोड़ा इंसानों की तरह दिखने लगा था। चिंग की सारी पावर्स चली गई थी तो वो अब मर जाता है। वो सारे क्रिएचर्स वहाँ से चले गए थे और Eternals की पूरी टीम चिंग के जाने पर काफी ज्यादा दुखी थी। यहाँ पर सरसी और क्रिस अपने एक और टीम मेंबर से मिलने जाते हैं जिसका नाम फ्रैंक था और जब वो दोनों फ्रैंक को ये सारी बातें बताते हैं तो वो एक झटके में उनका साथ देने के लिए तैयार हो जाता है। अब वो सारे लोग इकट्ठा हो चुके थे और इराक जाने के लिए निकल पड़े थे, जहाँ पर पूरे 500 सालों से उनकी स्पेसशिप जमीन के अंदर दबी हुई थी। उस स्पेसशिप को बाहर निकालने के बाद वो सभी लोग उसके अंदर चले जाते हैं, लेकिन उस शिप में पहले से ही Eternals की टीम की एक लास्ट मेंबर पहुंच चुकी थी जिसका नाम मकारी था। वो कुछ बोल नहीं सकती थी, लेकिन उसके पास बिजली की स्पीड से भागने की पावर थी। इसके बाद फ्रैंक एक डिवाइस बनाता रहता है जिसका यूज करके उसकी टीम अपनी पावर कंबाइन कर सकती थी और उस इमरजेंस को होने से रोक सकती थी। यहाँ पर सरसी के बॉडी में वो स्टोन ग्लो होने लगता है और इसका मतलब था कि वो इमरजेंस जल्दी होने वाला है। तो फ्रैंक मकारी से वो जगह फाइंड आउट करने के लिए कहता है जहाँ से इमरजेंस स्टार्ट होगा और वो गॉड जमीन से बाहर निकलेगा। मकारी फुल स्पीड में पूरे अर्थ का चक्कर लगाते रहती है और काफी ढूंढने के बाद उसे वो जगह मिल भी जाती है जहाँ से वो इमरजेंस होगा। क्रिस यहाँ पर कुछ अलग ही बिहेव कर रहा था और वो अपने इटर्नल का सूट भी पहन लेता है।
क्रिस तभी उस डिवाइस को तबाह कर देता है जिसे कि फ्रैंक ने इमरजेंस को रोकने के लिए बनाया था। और इसके बाद ये पता चलता है कि उनके लीडर अजैक को भी क्रिस ने ही मारा था, क्योंकि अजैक को इस इमरजेंस के बारे में पहले से ही पता था और वो इस इमरजेंस को रोकना चाहती थी, क्योंकि उसे इंसान काफी ज्यादा अच्छे लगने लगे थे और वो नहीं चाहती थी कि इंसानों की आबादी खत्म हो। और जब ये बात अजैक ने क्रिस को बताई थी तो उसने अजैक को धोखे से उन क्रिएचर्स के पास फेंक दिया था, जिससे कि वो क्रिएचर्स अजैक पर हमला करने लग जाते हैं और उसे पूरी तरीके से मारकर उसकी पावर्स एब्जॉर्ब कर लेते हैं। यहाँ पर क्रिस नहीं चाहता था कि इमरजेंस किसी भी तरीके से रुके, क्योंकि वो अपने गॉड के अगेंस्ट नहीं जाना चाहता था और उन सभी को जो भी काम मिला है वो उन्हें बखूबी करना चाहता था। क्रिस अपने टीममेट्स को धमकी देता है कि अगर किसी ने भी इमरजेंस को रोकने की कोशिश की तो वो उसे पूरी तरीके से खत्म कर देगा। क्रिस के वहाँ से जाने के बाद उन लोगों के पास अब कोई भी रास्ता नहीं था कि वो इमरजेंस को रोक सके। लेकिन तभी फ्रैंक को आइडिया आता है और वो सरसी को बताता है कि उसके बॉडी में जो स्टोन है वो उस गॉड से सरसी को जोड़ता था, तो वो स्टोन का यूज करके एक ऐसा यूनी बैंड बना सकते थे जिससे कि उस इमरजेंस को रोका जा सकता था। फ्रैंक सरसी के बॉडी से वो स्टोन निकालता है और उसका यूज करके एक बैंड बनाता है। इसके बाद वो सब अपने स्पेसशिप को लेकर उस जगह पर चले जाते हैं जहाँ पर इमरजेंस होने वाला था। यहाँ पर क्रिस और स्प्राइट बैठकर उस इमरजेंस को होते हुए देख रहे थे। सरसी और बाकी सब वहाँ पर आ गए थे और वो उस बैंड का यूज करके एक दूसरे से कनेक्ट हो जाते हैं, जो कि उस इमरजेंस को रोकना स्टार्ट कर देते हैं। पर तभी वहाँ पर क्रिस आ जाता है और ड्रेक के ऊपर पावरफुल बीम मार देता है, जिससे कि ड्रेक दूर जाकर गिर जाता है। मकारी काफी ज्यादा चिल्लाने लगती है क्योंकि वो ड्रेक को लाइक करती थी और अब वो अपनी फुल स्पीड का यूज करके क्रिस को मारते रहती है। क्रिस ने मकारी को कुछ ज्यादा ही कमजोर समझ लिया था, जिसका भुगतान उसे तो करना ही पड़ेगा। मकारी क्रिस को वार करने का मौका ही नहीं दे रही थी और उसे लगातार मारती जा रही थी। सच में क्रिस ने आज तक इतनी मार कभी नहीं खाई थी, वो भी अपनी उम्र से छोटी लड़की से। सरसी यहाँ पर उस इमरजेंस को रोकने अकेले ही चले जाती है और बाकी इटर्नल साथ मिलकर क्रिस के साथ फाइट करते रहते हैं और उसे काफी ज्यादा मारते हैं। वहाँ पर उन क्रिएचर्स का लीडर भी आ गया था और वो उन Eternals पर हमला करते रहता है। मकारी यहाँ पर तेजी से उस क्रिएचर के चारों ओर घूमने लगती है, पर वो क्रिएचर मकारी को मारकर उसकी पावर्स लेने की कोशिश कर रहा था। तभी फ्रैंक उस क्रिएचर पर हमला कर देता है और उसे मकारी से दूर ढकेल देता है। वो क्रिएचर का लीडर एक गुफा में चले जाता है। फ्रैंक अपने पावर्स का यूज करके क्रिस को रोक लेता है और उसे एकदम लॉक कर देता है। सरसी यहाँ पर उस माउंटेन के पास आ गई थी और वो उस इमरजेंस को रोकना स्टार्ट करने वाली थी। तभी स्प्राइट वहाँ पर आ जाती है और सरसी के पेट में एक वेपन मार देती है, जिससे कि सरसी काफी ज्यादा घायल हो गई थी। स्प्राइट यहाँ पर सरसी को बताती है कि उसे इंसान बिल्कुल पसंद नहीं और वो पूरे इंसानों की प्रजाति को खत्म कर देना चाहती थी। पर तभी वहाँ पर ड्रेक आ जाता है और स्प्राइट के सर पर मारकर उसे बेहोश कर देता है। यहाँ पर थीना उस क्रिएचर के पास आ गई थी और वो क्रिएचर थीना को हिप्नोटाइज करता रहता है और चिंग की आवाज में उससे बात करता रहता है। वो थीना को पकड़कर उसकी सारी पावर्स एब्जॉर्ब करने लगता है, पर तभी थीना को होश आ जाता है और वो उस क्रिएचर को अपने वेपन का यूज करके पूरी तरीके से काट देती है और वो क्रिएचर मर जाता है। यहाँ पर वो इमरजेंस स्टार्ट हो गया था और अर्थ के अंदर से वो सेलेस्टियल गॉड बाहर निकल रहा था। चारों तरफ पूरी तबाही होने लगी थी। सरसी यहाँ पर अकेले ही उस गॉड को रोक रही थी।
और उसे पत्थर में कन्वर्ट कर रही थी। क्रिस यहाँ पर आजाद हो जाता है और तुरंत सरसी को रोकने के लिए चला जाता है। वहाँ पर आने के बाद वो सरसी पर हमला नहीं कर पा रहा था क्योंकि वो सरसी से अभी भी प्यार करता था और उसे सरसी के साथ खूबसूरत बिताए हुए पल याद आ जाते हैं। क्रिस अब सरसी के साथ हो गया था और अब वो दोनों मिलकर इमरजेंस को रोकना स्टार्ट कर देते हैं, जिससे कि वो सेलेस्टियल गॉड पूरी तरीके से जम जाता है और बाहर निकलने से पहले ही मर जाता है। ये सीन दिखने में काफी ज्यादा खतरनाक दिख रहा था। जरा सोचो कि अगर वो सेलेस्टियल गॉड बाहर निकल जाता तो अर्थ का क्या होता, पर लकीली अब अर्थ पूरी तरीके से बच गया था। क्रिस यहाँ पर सरसी से माफी मांगता रहता है कि उसने बहुत बड़ी गलती कर दी और अब वो उन सभी से कभी नहीं मिलेगा। क्रिस अपने आप को पनिशमेंट देना चाहता था, इसीलिए वो तेजी से उड़ता हुआ सन की तरफ जाता है और उसके अंदर पूरी तरीके से गायब हो जाता है। इसके बाद सरसी अपने बाकी टीममेट से मिलती है और वो सब अब पूरी तरीके से जीत चुके थे और हमारी ये स्टोरी यहीं पर खत्म हो जाती है। सो व्यूअर्स, आपको ये स्टोरी कैसी लगी प्लीज कमेंट सेक्शन में बता दो और अगर आपको मेरा एक्सप्लेनेशन एक परसेंट भी अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, क्योंकि इससे मुझे मोटिवेशन मिलता है आपके लिए इसी तरीके की मजेदार स्टोरीज लाने के लिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, सी या।